किज बाइब आपको बता देंगे आलिया अपने रेड गाउन में काफी तो सुन्दर लग ही रही थी साथ उन्होंने मीडिया के सामने ट्वर्ल भी किया आपको बता दे आलिया ने पहने तो मीडिया को काफी जम कर पोस ही उसके बाद मीडिया से उन्होंने इंटरैक्शन भी किया जिसके बाद उन्होंने अपने आगे आने वाली तीन फिल्मों की कन्फरमिशन दी है जहां आपको बता दें कि अगले साल आलिया भट की तीन फिल्म में रिलीज होने वाली है तो वहीं जब आलिया से उनके और अन्वीर के रिलेशनशिप के बारे पूछा गया तो आलिया ने कुछ इस तरीके से जवाब दिया अब भी सुनिये क्या है आलिया का रियक्शन किस बात को स्वीकार करूँ आलिया क्या सोचल मेरा पर रियक्तिया अरे फ्यूचर तुम लोग फ्यूचर में क्यों जा रहे हो अभी प्रेजिंट में रहो यून में प्रेजिंट में ब्रयूचर तो इसा होता है वो सिक्षिखे अभर इए, बिर थे लिए एवेशिए हो इसे एपली होगेशिए, आप सब्सक्रों आपकेश करते हूँ कि मेरे तो नहीं रहे होता है uh to be honest like I don't want to talk about it and I feel shy but I, uh I love my father and anything he says is and means ob basedy the world to me But um I don't want to talk about this right now means you look k ос charged ok! Wishing all of you lovely beautiful people a very very happy new year what happened जिया करूँ, 2019, New Year, New Goals, New Achievements, मैं Resolution ज्यादा नहीं भनाती हूँ, पर I think मेरा New Year Resolution यह होगा, हाँ, मैं Meditation करूँ, तो I want to continue my Meditation, मैं कोशिच करना चाहूँगे, कि मैं वो मतलब जारी रखूँ वेल, आपको बता दे कि हाल फिलाल में आलिया भट के पापा यानि की महेश भट ने के इंटर्व्यू में काहा था कि उनकी बेटी रनवीर कपूर के साथ काफी खुश है, जिसके बाद इन दोनों के relationship की मोहर लग गई है, वेल, क्या है आपकी राय ज़रूर शेयर कर अपनी व्यूज हमारे कमेंट बॉक्स में, साथी साथ सब्स्राइब करने न भूले हमारा चानल, टॉप न्यूज जस्ट फर यू, टॉप न्यूज से अमित की रिपोर्ट